दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले यह बात चरक ने भी कही है शुशुरुत ने भी कही है बागभट ने कही है निगंटू ने कही है पारशर ने कही है कि जो रोगी होता है वो सबसे अच्छा डॉक्टर हो सकता है क्योंकि उसको अपने दुख और तकलीफ का जितनी गहराई से महसूस हो सकता है वो किसी भी डॉक्टर को नहीं होता जो अपने दुख तकलीफ को गहराई से महसूस कर सकता है वो चिकितसा भी कर सकता है बस उसको कुछ ग्यान की जरूरत है और कुछ ग्यान जादा नहीं थोड़ा सा ग्यान अगर उसके जीवन में है तो वो कहते हैं कि वो हर तरह की बीमारी से लड़ सकता है और दूसरों को मदद कर सकता है उनके इस वाकिय से मुझे बहुत प्रेरणा हुए कि जो रोगी है वो सबसे अच्छा चिकित्सक हो सकता है और आयुरवेद के जितने बड़े पंडित हैं वो भी मानते हैं इस बात को वो ये कहते हैं कि आयुरवेद का 85 प्रतिशत हिस्सा ये बात में आप सबको बहुत विनमरता पूरवक लेकिन गंभीरता से कह रहा हूं इसको आप कभी भू पुली अगामत आपके जीवन के स्वास्थ और चिकित्सा का 85 प्रतिशत हिस्सा इतना सरल और आसान है कि आप स्वयम उसे कर सकते हैं मात्र 15 प्रतिशत हिस्सा ऐसा है जिसमें आपको किसी विशेशक की मदद की जरूरत पढ़ सकती हैं मात्र 15 प्रतिशत अगर परसंटेज में बात किया जाए तो आप जानते हैं 33 परतिशत पर आदमी पास हो जाता है और उसके उपर 2nd division, 3rd division और 60 पर तो 1st division होती है 75 परसेंट पर तो distinction आ जाती है मैं 85 परसेंट की बात कर रहा हूँ 85 परतिशत 85 परतिशत चिकित्सा और स्वास्त का हिस्सा ऐसा है जो आप स्वयम अपने जीवन में कर सकते हैं बिना किसी विशेशग्य की मदद के, बस 15 परतिशत हिस्सा है जिसमें किसी विशेशग्य की जरूरत है और आपको मैं एक आगे की बात कहता हूँ कि ये जो पंदर परतिशत हिस्सा है आपकी जिन्दगी का जिसमें आपको विशेशग्य की जरूरत पढ़ती है ये हिस्से में सबसे कम बीमारियां है सबसे कम बीमारिया माने, जहां आपको विशेशग्य की आवशक्ता पढ़े आपके जीवन में वो बीमारियों की संख्या सबसे कम है और जहां विशेशग्य की जरूरत नहीं है आपको अपने जीवन में वो बीमारियां सबसे ज़्यादा है इसका माने कि हम 85 प्रतिशत तो डॉक्टर होई सकते है conclusion इस बात का ये है अब आप अगर 85 प्रतिशत से और बہतर डॉक्टर होना चाहते हैं तो बागवट रिशी कहते हैं कि अपने शरीर को थोड़ा जान लीजिए बस और वो दूसरी मह्त्यों की बात कहते हैं कि अपने भोजन को पहचान लीजिए शरीर को जान लीजिए, भोजन को पहचान लीजिए, तो वो कहते हैं आप 100% डॉक्टर हो सकते हैं शरीर को जान लीजिए मतलब थोड़ा फिजियोलोजी, थोड़ा एनोटोमी, आज की भाशा में मैं कहूं थोड़ा शरीर विग्यान आपको मालूम हो और ये बहुत आसान है आजकल, कोई मुश्किल काम नहीं है भारत सरकार ने विभिन तरे की छोटी छोटी पुस्तके छपा रखी हैं जो बच्चों को पढ़ाई जाती हैं, NCRT के सिलिवस में अब तो ये आ गया है वो किताबें बजार में उपलब्द हैं, आप खरीद लाइए और आपको थोड़ा फिजियोलोजी तो समझ में आई जाएगा थोड़ा बहुत अनोटोमी समझ में आ जाएगा शरीर के क्या-क्या अंग है, अंगों के क्या-क्या उपांग है हिर्दय है तो कहा है, लीवर है तो कहा है, किड्नी है तो कहा है लीवर का किड्नी से क्या संबंद है, किड्नी का हिर्दय से क्या संबंद है आपस के उनके इंटर रिलेशन्शिप है अब तो एक चार्ट आता है, कैलेंडर जैसा मेरी आपको विंती है कि खरीद के एक टांग लीजे अपने घर में आपको भी मदद करेगा, आपके बच्चों को भी मदद करेगा तो ये हिस्सा बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है बस इसमें जो मुश्किल हिस्सा है वो ये कि शरीर के अंगों के और उपांगों के जो नाम है वो जो भाशा में दिये गए हैं वो आपको थोड़ा कम समझती है तो आप आयुरवेद वाला ले लीजे वो आसानी से समझ में आएगा उनके आपस के संबंद वगेरा वगेरा मैं इस विशे पर जादा नहीं जाना चाहता क्योंकि ये उपलब्द है आपके साम और इसमें जादा बात करूँगों तो समय खर्च होगा आपको सिर्फ संक्यत कर रहा हूं कि आज आप चाहे तो आज नहीं तो एक दो दिन में अब ही सरकार नंबारे का चार्ट निकाला है ये बात बागवटे जी कहते हैं कि थोड़ा शरीर को जान लो और भोजन को पहँचान लो अब उसमें आगे उन्होंने एक सूत्र लिखा है संस्कृत में कि शरीर को जानना अगर है तो ठीक है इसको जरा और समझेगा शरीर को जानना है तो ठीक है लेकिन भोजन को पहँचानना सबसे ज़्यादा जरूरी मानें उनका कहना ये है कि शरीर को जान लें तो ठीक है नहीं जाने तो भी भोजन को तो पहँचान ले और बागवट जी ने पूरी विनम्रता से पूरी गंभीरता से एक बात लिखी है कि जिसने भोजन को पहँचान लिया उसको जिन्दगी में कभी भी और बागवटी जी कहते हैं कि जीवन की सबसे बड़ी खोज अगर कोई है तो वो रसोई घर है और वो कहते हैं कि सबसे बड़ा विग्यान अगर कोई है तो ये रसोई घर का विग्यान है जिसको भोजन विग्यान कहें या पाक शास्तर कला कहें जो भी बात आप कहना चाहें वो ये कहते हैं कि इस से बड़ी खोज पूरी दुनिया में हुई नहीं और अगले हजारों साल होगी नहीं इतनी गहरी बात वो कहकर चले गए यहां से वो कहते हैं कि पिछले हजारों साल में हुई नहीं, भोजन से ज्यादा रिसर्च, और अगले हजारों साल में होगी नहीं, और मैं अपने अनुभव से और आप खुद अपने अनुभव से ये बात कह सकते हैं, कि दुनिया में भोजन और रसोई पर सबसे ज्यादा रिसर्च अगर कहीं हुई तो भारत में हुई और अगले हजारों साल भी होगी तो भारत में ही होगी क्यों दूसरे देशों में भोजनी नहीं है